गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम उन्मेष हिंदी पाठ्य पुस्तक का पाठ दस शुरू करेंगे, जिस पाठ का नाम है चिड़िया। बच्चे, इस पाठ में जो चिड़िया है, वो पेड़ों की डाल पर बैठकर मनुष्य को मानवता के साथ जीना सिखा रही है। वो हमें प्रेम भाव सिखा रही है। आइए इस कविता को पढ़ती हैं और उसके अर्थ को अच्छे से जानने की कोशिश करती हैं। आइए कविता को पढ़ना शुरू करती हैं। पीपल की ऊँची डाली पर बैठी चिड़िया गाती है। पीपल के एक ऊँचे पेड़ पर चिड़िया रानी बैठी है और वो हमें गाकर बता रही है, तुम्हें ज्ञात अपनी बोली में क्या संदेश सुनाती है? क्या तुम्हें पता है कि वो हमें अपनी ही बोली में क्या संदेश देना चाहती है? चिड़िया बैठी प्रेम प्रीति की रीति हमें सिखाती है। रीति का अर्थ होता है ढंग। चिड़िया जो है प्रेम प्यार से गाती हुए हमें प्रेम करने का, आपस में प्रेम से रहने का ढंग सिखाती है। वह जग के बंदी मानव को मुक्ति मंत्र बतलाती है। वह क्या कर रही है? वह इस संसार के बंदी बंदी मीन्स बेड़ी में कैद हुए हुए मानव को आज़ादी मंत्र बतलाती है। आज़ादी मंत्र यानी कि आज़ाद होने का मंत्र समझा रही है। वन में जितने पंछी हैं, खंजन, कपोत, चातक, कोकिल, काक, हंस, शुक आदि वास करते सब आपस में हिलमिल। तो बच्चे, यहाँ पर चिड़िया हमें क्या संदेश देती है कि इस वन में जितने भी पंछी हैं, चाहे वो कोयल है, हंस है, तोता है, सब आपस में मिलजुल कर प्रेम के साथ मिलकर रहती हैं। सब मिलजुल कर रहती हैं वे, सब मिलजुल कर खाती हैं। आसमान ही अपना घर है, जहाँ चाहते जाती हैं। आगे चिड़िया हमें क्या संदेश देती है कि हमारे जीवन के सभी जाति के जो पक्षी हैं, वो क्या हैं, आपस में मिलजुल कर रहती हैं और आपस में मिल बांट कर खाती हैं। उनका घर केवल आसमान है, वो जहाँ चाहती हैं वहाँ चले जाती हैं। रहते जहाँ वहीं वे अपनी दुनिया एक बनाती हैं। वो जहाँ भी कहीं रहती हैं वहीं पर अपनी एक दुनिया बसा लेती हैं। दिन भर करते काम रात में पेड़ों पर ही सो जाती हैं। पंछी जो होती हैं, जो पक्षी हैं, चिड़िया हमें समझाती है कि वे सारा दिन काम करती हैं, लेकिन रात को वो पेड़ों पर आकर अपने घोंसले में सो जाती हैं। उनके मन में लोभ नहीं है। लोभ मीन्स लालच। पक्षियों के मन में कोई लालच नहीं है, पाप नहीं, परवाह नहीं। उनके मन में ना किसी तरह का कोई पाप है और ना ही वे किसी की बात की परवाह। जीने की भी चाह नहीं। उनके अंदर किसी का माल हड़प कर कोई जीने की चाह नहीं है।
जो मिलता है अपने श्रम से, श्रम मीन्स मेहनत, वो जो भी मिलता है उन्हें वो केवल मेहनत करने से मिलता है, उतना भर ले लेती हैं। वे केवल जो मेहनत करती हैं उतना ही अपनी झोली में भरती हैं। बच जाता तो औरों के हित उसे छोड़ वे देती हैं। जितना उनका, जिससे उनका पेट भर जाता है केवल वे उतना ही लेती हैं। अगर उनके पास कुछ ज़्यादा बच जाता है तो वे दूसरों की भलाई के लिए उसे छोड़ देती हैं। सीमाहीन गगन में उड़ते निर्भय विचरण करती हैं। सीमाहीन जिसकी कोई सीमा ना हो, गगन मीन्स आकाश, इस आकाश में जिसकी कोई सीमा नहीं है, इसमें ये पक्षी उड़ते रहती हैं। कैसे? निर्भय विचरण करती हैं, बिना किसी डर के इधर उधर घूमते रहती हैं। नहीं कमाई से औरों की अपना घर वे भरती हैं। वे मनुष्य की तरह दूसरों की कमाई से कभी भी अपना घर नहीं भरती हैं। वे कहती हैं मानव सीखो तुम हमसे जीना जग में। वे मनुष्य को सीख देते हुए कहती हैं कि हे मनुष्य, तुम हमसे इस संसार में रहना सीखो कि इस संसार में कैसे रहा जाता है। हम स्वच्छंद और क्यों तुमने डाली है पेड़ी बेड़ी पग में। अब पक्षी हमें क्या संदेश देती हैं? चिड़िया हमें कहती है हम स्वच्छंद, स्वच्छंद मीन्स आज़ाद, हम आज़ाद होकर इधर उधर घूमते हैं तो तुमने क्यों अपने पैरों में, पग मीन्स पैरों में जंजीर बांध रखी है, कोई भेदभाव डाल रखा है। देखो, तुम देखो हमको फिर अपनी सोने की कड़ियाँ तोड़ो। तुम हमारे जीवन को देखकर अपने पैरों में डाली हुई इन बेड़ियों को तोड़ डालो। ओ मानव, तुम मानवता से द्रोह भावना को छोड़ो। अरे मानव, तुम मानव बनो, एक अच्छे इंसान बनो, अपने अंदर मानवता को भरो, दूसरों की भलाई करना सीखो, द्रोह भावना को छोड़ो। द्रोह भावना मीन्स जो विरोध की तुम्हारे अंदर भावना है, जो बदले की तुम्हारे अंदर भावना है, उसको तुम छोड़ दो। पीपल की डाली पर चिड़िया यही सुनाने आती है, बैठ घड़ी भर हमें चकित कर गाकर फिर उड़ जाती है। तो जो चिड़िया है वो पीपल की डाली पर बार बार आकर हमें केवल एक ही संदेश देना चाहती है कि हे मानव, तुम अपने अंदर मानवता को बनाकर रखो, तुम दूसरों से वैर विरोध खत्म करो। तुमने जो अपने पैरों में भेदभाव की बेड़ियां डाल रखी हैं, जो अपने मन में दूसरों के प्रति विरोध की भावना पाल रखी है, उन सभी बंधनों को तोड़ डालो और आज़ाद होकर इस संसार में विचरण करो, इस संसार में इधर उधर घूमो और मानवता की, मानवता को अपनाते हुए दूसरों की सेवा करो। बच्चों, तो इस कविता को पढ़कर हमने जाना कि जो पंछी हैं वो बिना किसी भेदभाव के इधर उधर घूमते रहती हैं और अपने समूह में सबकी मदद भी करती हैं। तो मनुष्य को भी हमेशा दूसरों से प्रेम भावना को बनाए रखना चाहिए, दूसरों के साथ उनके दुख सुख में काम आना चाहिए और मानवता को बनाए रखना चाहिए। धन्यवाद बच्चों।